Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं वीडियो के साथ आपके अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ, यानी कि एक नई इन्फॉर्मेटिव जो वीडियो है, यानी कि एक नई भर्ती के साथ आप सभी के साथ यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ। आपके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट रहेंगी। कौन कौन सी वैकेंसीज होने वाली हैं सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिएगा। Staff Nurse की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। लैब टेक्नीशियंस की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, एएनएम की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, सीएचए की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, सीएचओ की पोस्ट देखने को मिलेगी। साथ में आपको मेडिकल ऑफिसर्स की पोस्ट रहेंगी, फार्मासिस्ट, इससे रिलेटेड आपको अलग अलग जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। कंप्लीटली पोस्ट के बारे में डिटेल में यहाँ पर चर्चा करेंगे कि आप सभी के साथ कौन कौन सी आपकी पोस्ट रहने वाली है, कौन कौन कैंडिडेट आप इस वैकेंसीज के लिए क्या रहेंगे, यहाँ पर एलिजिबल्स रहेंगे और इन पोस्टों को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको दिया गया है। सबसे पहले बात करेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में, तो W B health dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन तरीके से भरे जाएंगे और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके यहाँ पर भरे जाने हैं। 28 अगस्त से आपके एप्लीकेशन फॉर्म की यहाँ पर क्या हो चुकी है, स्टार्टिंग हो चुकी है। लास्ट डेट यहाँ पर देख लीजिएगा 17 सितंबर आपकी क्या रहेगी, यहाँ पर लास्ट डेट रहेगी, यानी कि 17 सितंबर तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वीडियो के लास्ट तक आप जरूर बने रहें, आपको कंप्लीटली अपडेट और कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी को यहाँ पर प्रोवाइड करवाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं, वैकेंसीज आपकी मेरिट के आधार पर रहेगी, आपका एग्जाम यहाँ पर नहीं होने वाला है। सबसे पहली पोस्ट आपकी पोस्ट का नाम है फैकल्टी कंसल्टेंट क्वालिटी मॉनिटरिंग की आपकी जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। पैंतीस हजार पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी है वो यहाँ पर रहने वाली है। एज लिमिट आपकी चालीस ईयर, यानी कि चालीस ईयर तक के जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो एमबीबीएस कैंडिडेट, डेंटल वाले, आयुष वाले, लाइफ साइंस नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को क्या रहेंगे, एलिजिबल्स रहेंगे इस पोस्ट के लिए। यहाँ पर देख लीजिएगा आपको वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, पब्लिक हेल्थ या फिर हॉस्पिटल्स का आपके पास वन ईयर का यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, मोड ऑफ the selection देख लीजिएगा आपका, कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनमें रिटर्न एग्जाम होगा, कुछ पोस्ट ऐसी हैं जो आपकी डायरेक्ट भरी जाएंगी। उसके बाद में आपको ए एफ एच सी जो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है वो आपको देखने को मिलेगी। साठ हजार पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी रहने वाली है। ध्यान रखना मल्टीपल वैकेंसीज के अंदर नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल्स रहेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक आप जरूर देखते रहें। लास्ट डेट आपकी इसके लिए सिक्सटी सेवन आपको ईयर आपको लास्ट डेट दी गई है। एमबीबीएस वाले कैंडिडेट यहाँ पर इस वैकेंसी को क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में हम नेक्स्ट बात करेंगे आप एनआरसी यानी अटेंडेंट की आपको जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी रहने वाली है। बीस से चालीस ईयर तक इसकी एज लिमिट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में candidate have pass the higher secondary education, यानी कि ट्वेल्थ पास वाले जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा परसेंटेज के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। ट्वेल्थ ट्वेल्थ टेंथ के अंदर फिफ्टी परसेंट मार्क होने चाहिए और हायर एंड ट्वेल्थ के अंदर भी फिफ्टी परसेंट। इस प्रकार से आपकी मार्किंग के आधार पर आपका सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। उसके बाद में आपको सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। पच्चीस हज़ार पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। ग्रेजुएट होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के अंदर, जो कैंडिडेट ग्रेजुएट है वो इस वैकेंसी को क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। उसके बाद में आपको लेबोरेटरी सुपरवाइजर की पोस्ट दी गई है। लेबोरेटरी सुपरवाइजर के लिए अगर मैं बात करूँ तो डीएमएलटी वाले जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। बीएमएलटी वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और नर्सिंग वाले कैंडिडेट क्या करेंगे, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको एज लिमिट की बात करूँ तो 21 ईयर आपकी मिनिमम एज लिमिट है और 40 ईयर आपकी यहाँ पर दी गई है मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। इसके अंदर आपका जो सिलेक्शन के बेस पर आपका क्या रहने वाला परसेंटेज बेस आपका सिलेक्शन रहेगा। लेबोरेटरी आपको टेक्नीशियंस की पोस्ट दी गई है जिसके अंदर भी आपको डीएमएलटी कैंडिडेट, बीएमएलटी कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे। बाईस हज़ार पर मंथ के हिसाब से सैलरी रहेगी। और यहाँ पर आपको देख लीजिएगा इक्कीस से चालीस ईयर आपकी एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में नेक्स्ट बात करेंगे Staff Nurse की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है। Staff Nurse की पोस्ट के लिए देख लीजिएगा जीएनएम जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, यानी कि जीएनएम वाले कैंडिडेट इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अठारह हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपकी जो सैलरी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। और साथ में आपको बता दूं यहाँ पर आपका कोई भी जो एग्जाम है वो आपका एग्जाम नहीं होने वाला है, यानी कि बिना कोई एग्जाम के आपके यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपको देखने को मिलेगा। जीएनएम के अंदर आपको सिक्सटी मार्क की रहेंगी, ट्वेल्थ के ट्वेंटी फाइव मार्क रहेंगे, इंटरव्यू के पंद्रह मार्क रहेंगे, यानी कि आपका छोटा सा इंटरव्यू रहेगा और आपका डायरेक्टली वहाँ पर क्या करवाया जाएगा, सिलेक्शन करवाया जाएगा। उसके बाद में आपको डाटा मैनेजर की पोस्ट दी गई है। डाटा मैनेजर पोस्ट के लिए इक्कीस हज़ार आपकी सैलरी रहेगी। कंप्यूटर के अंदर आपको नॉलेज होना चाहिए, अगर कंप्यूटराइज अगर आपको नॉलेज है तो आप क्या कर सकते हैं, उस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर सकते हैं। मेरिट के आधार पर आपकी भर्ती देखने को मिलेगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर देख लीजिएगा काउंसलर की जो पोस्ट है वो दी गई है। साठ ईयर तक के जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज के लिए यहाँ पर एलिजिबल्स रहेंगे, इस पोस्ट को आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन है वो सिलेक्शन आपकी स्किल्स या एक्सपीरियंस या फिर प्रैक्टिस के आधार पर आपका यहाँ पर होने वाला है। ठीक है, उसके बाद में आपको लैब टेक्नीशियंस की यानी कि आईसीटीएस की तरफ से आपको लैब टेक्नीशियंस की पोस्ट है, इसके अंदर बीएमएलटी डीएमएलटी कैंडिडेट है वो एलिजिबल्स रहेंगे, इस पोस्ट को और इस पोस्ट को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में ब्लड बैंक काउंसलर की आपको पोस्ट दी गई, काफ़ी बड़ी पीडीएफ है, तो आपको सभी को मैं बता दूं अगर कोई कैंडिडेट बोर हो रहा है तो काफ़ी बड़ी पीडीएफ है, काफ़ी अलग अलग वैकेंसी आपको यहाँ पर दी गई है। नर्सिंग की वैकेंसियाँ काफ़ी सारी दी गई हैं, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। अभी तक आपकी तीन वैकेंसी आ चुकी है नर्सिंग से रिलेटेड, डीएमएलटी से रिलेटेड आपकी दो वैकेंसी आ चुके हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर सीएचए की जो पोस्ट है वो भी आपको दी गई है और आपके लिए सीएचए की पोस्ट सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी। देख लीजिएगा कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट की भी आपको यहाँ पर जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। तेरह हज़ार आपकी सैलरी रहेगी, इक्कीस ईयर क्या रहेगी इसकी मिनिमम एज लिमिट है, चालीस ईयर इसकी क्या रहेगी मैक्सिमम एज लिमिट है। कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल्स रहेंगे तो यहाँ पर देख लीजिएगा जो एएनएम कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। जो जीएनएम कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को भर सकते हैं और बीएससी कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को भर सकते हैं। यानी कि A N M, G N M और बी एस सी के जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, यानी कि इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। इस पोस्ट को यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। ये तो आपकी क्या हो गई, कंप्लीटली पीडीएफ हो गई कि कौन कौन सी आपकी पोस्ट रहेंगी, एलिजिबल क्राइटेरिया क्या क्या रहेगा, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे। अब बात करेंगे किस प्रकार से आपको एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करना है, कौन सी आपकी ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी, किस ऑफिशियल वेबसाइट से आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर अप्लाई करने होंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, सबसे पहले चर्चा करेंगे इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी वेबसाइट से आपको एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होगा। तो W B health dot G O V dot in आपको ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। देख लीजिएगा, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट होने वाला है, ऑनलाइन तरीके से ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखना, किसी भी माध्यम से किसी भी अलग वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होंगे, सिर्फ और सिर्फ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट होने वाले हैं। सेवनटीन सितंबर यानी कि सत्रह सितंबर क्या रहेगी इस वैकेंसीज की लास्ट डेट रहेगी, जो कि आप सभी को यहाँ पर सत्रह सितंबर से पहले पहले आपको इस वैकेंसीज को क्या करना होगा, यहाँ पर आपको अप्लाई करना होगा। ठीक है, यहाँ पर आपको देख लीजिएगा government of the West Bengal की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। ट्वेंटी थ्री अगस्त को यहाँ पर आपका जो नोटिफिकेशन है वो आपका रिलीज हुआ है। ट्वेंटी एट अगस्त से आपके एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग हुई है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा नोटिफिकेशन दिए गए हैं, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं, टेलीफोन नंबर भी दिए गए हैं अगर आप कुछ क्यूरी करना चाहते हैं या फिर बाकी आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड इस वीडियो के अंदर कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है, कंप्लीटली आपको अपडेट दे चुका हूँ। फिर भी अगर आपको डाउट है तो आप ये टेलीफोन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, बाकी आपकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। किस प्रकार से अप्लाई करना है, वेबसाइट से अप्लाई करना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म को भरना है। बाकी अगर फिर भी किसी कैंडिडेट को कोई डाउट है इस वैकेंसी से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दीजिएगा और Whatshap group और Telegram चैनल से जाके जुड़ जाइएगा, जिससे आपको कंप्लीटली अपडेट वहां पर मिलती रहेंगी, कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाता रहूंगा। मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय।